हाय दोस्तों, welcome back to glam Shruti. मैं हूं आपकी दोस्त shruti gupta और आज आप देख रहे होंगे कि मैंने अपने फेस पे कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, क्योंकि आज मैं शेयर करने वाली हूँ before makeup आप अपने स्किन की केयर कैसे करें। दोस्तों, जब भी आप मेकअप करती होंगी तो ये आपने कभी नोटिस किया है कि आपका मेकअप जो है कुछ देर बाद डल हो जाता है, आपका मेकअप जो है कुछ देर बाद ब्लैक पड़ जाता है, आपकी जो स्किन है वो अंदर से ग्लो नहीं करती। मेकअप आपको बहुत अच्छा करना आता है, फिर भी वो निखार आपके फेस पे नहीं दिखता है, क्योंकि मेकअप तो आप कर लेते हो बट मेकअप से पहले कुछ ज़रूरी स्टेप होते हैं जो हमें फॉलो करने पड़ते हैं, वो आप करना भूल जाती हैं, तो उसी के वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो बहुत ही सिंपल सा skin care routine होता है जो मेकअप करने से पहले before makeup हमें फॉलो करना चाहिए। बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको समझाने वाली हूँ आज का वीडियो, और आज का वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाला है, इसलिए पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो चलिए फर्स्ट स्टेप की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है क्लिनजर, अपने फेस को, अपने स्किन को क्लीन करना। आप बोलोगे यार ये तो सबको पता होता है कि before makeup फेस वॉश करना चाहिए। जी हाँ, मुझे पता है, सबको पता है, बट ये बहुत ज़रूरी स्टेप होता है, इसे फॉलो ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए मैं अपने फेस पर भी इसको यूज करके आप लोग को बताती चलती हूँ। तो सबसे पहले मैं अपने फेस को क्लीन करने वाली हूँ, क्योंकि मैंने अभी दो से ढाई घंटे हो गए हैं मुझे नहाए हुए, तब से मैंने अपने फेस पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया है आज। आज तो वैसे तो मैं रोज़ कुछ ना कुछ अप्लाई करती हूँ, बट आज मैंने कुछ नहीं किया क्योंकि मुझे ये वीडियो बनाना था। तो मैं यहाँ पे गुड वाइब्स का vitamin C glow foaming face wash use कर रही हूँ, क्योंकि ये डीप क्लिनजिंग करता है, पैराबिन और सल्फेट फ्री है। आपका जो भी फे, फेवरेट फेस वॉश हो आपके स्किन के अकॉर्डिंग आप उसको यूज कर सकते हो। एंड आपको बता दें नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, एक्चुअली आज यहाँ पे मार्केट लगता है जिस वजह से नॉइज़ कुछ ज़्यादा ही आती है इस दिन। ओके, तो इस तरह आप अपने फेस को हल्के हाथों से क्लीन करना होता है। एक्चुअली ये डीप डीप क्लिनजिंग ब्रश है, मुझे इसलिए अच्छा है क्योंकि ये पोर्स को भी बहुत अच्छी तरह से क्लीन करता है। ठीक है, तो अगर आप कोई फेस वॉश लेना चाह लेने वाले हो तो इस तरह का डीप क्लिनजिंग ब्रश वाला फोमिंग फेस वॉश यूज कर सकते हो। ठीक है, ये नहीं कि आप गुड वाइब्स का यूज करें, वाओ का भी है, अदर ब्रांड भी इस तरह के फेस वॉश मार्केट में ला रहे हैं। वाओ ने फर्स्ट फेस वॉश लॉन्च किया था, तो इस तरह के बहुत सारे फेस वॉश मार्केट में आ गए हैं, तो आप इस तरह के ब्रश वाला फेस वॉश यूज कर सकते हो। तो अच्छे से क्लीन करना है। फेस वॉश क्यों करते हैं आपको बता दें, अगर आपकी स्किन क्लीन नहीं है, उसके ऊपर प्रदूषण है, पोल्यूशन हमारे फेस पे बैठा हुआ है, गंदगी है, डर्ट हमारे फेस पे है, तो ये हमारा जो मेकअप होगा वो अच्छी तरह से ग्लो नहीं करेगा। हमारा फेस जब गंदा रहेगा तो हमारा मेकअप भी गंदा गंदा सा नज़र आएगा, इसलिए फेस को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपने मेकअप कर रखा है पहले से, अब दोबारा मेकअप करने वाले हो तो ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि मेकअप के ऊपर अगर मेकअप कर देंगे ना, एक परत और चढ़ा देंगे तो वो पैची नज़र आएगा और पहले का मेकअप मेकअप जो ब्लैक पड़ गया है उसके वजह से दूसरा मेकअप भी ब्लैक ब्लैक नज़र आएगा। तो इस तरह अपने फेस को क्लीन करना है। अब मैं फेस वॉश कर लेती हूँ। ओके, तो इस तरह हल्का हल्का दबा के अपनी स्किन को फेस वॉश करने के बाद अपनी स्किन को क्लीन करेंगे। एकदम रगड़ के हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि हमारी स्किन बहुत ज़्यादा नाजुक होती है। तो इस तरह हमने अपने फेस वॉश को कंप्लीट किया। आप देख सकते हैं फेस वॉश करने के बाद ही मेरी स्किन इतनी क्लीन नज़र आ रही है। तो क्लीन स्किन पे मेकअप करेंगे तो जाहिर सी बात मेकअप बहुत सुंदर होने वाला है। फेस वॉश के बाद हम अप्लाई कर सकते हैं टोनर या गुलाब जल, इनमें से कोई एक प्रोडक्ट आपको यूज करना होता है। अगर आपके पास टोनर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप गुलाब जल भी यूज कर सकते हो। इन दोनों का काम होता है स्किन को हाइड्रेट करना एंड जो पोर्स होते हैं जो काफ़ी बड़े हो गए हैं उन्हें मिनिमाइज़ करना, ताकि जो मेकअप है वो स्किन के अंदर ना जाए। कॉटन के सहारे आप गुलाब जल अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो, बट मेरे पास अभी कॉटन नहीं है, मेरे घर पे भी मौजूद नहीं है इतने टाइम। कभी कभी होता है ना ऐसी कोई चीज़ घर पे ना हो, तो मैं ये टोनर यूज़ कर रही हूँ फ़िलहाल, क्योंकि मैं टोनर का ज़्यादा यूज करती हूँ। ओके, तो इस तरह हम टोनर को अप्लाई करेंगे। टोनर हमारी स्किन को टाइट करता है एंड जो पोर्स होते हैं उन्हें मिनिमाइज़ करता है। आप टोनर के बाद हो सकता है तो कॉटन से भी एक बार इस तरह भी आप, आप निकाल सकते हो, आ, मतलब टोनर को। उससे क्या होगा कि टोनर का एक काम और भी होता है कि फेस वॉश करने के बाद जो गंदगी बच जाती है, फेस वॉश पूरी तरह से हमारी स्किन को जो क्लीन नहीं कर पाता है, टोनर उस गंदगी को बाहर निकाल देता है। ठीक है, तो टोनर का एक इस्तेमाल इसलिए भी किया जाता है हमारे फेस को क्लीन करने के लिए, और टोनर हमारे स्किन को हाइड्रेट भी करता है। इस तरह स्किन को हाइड्रेट करिए एंड स्किन को टोन करिए। इसके बाद हमें अप्लाई करना होता है फेस सीरम। ठीक है, कभी भी फेस सीरम को स्किप मत करिए। फेस सीरम स्किन को हाइड्रेट करता है एंड इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद होते हैं। मैं इस वक्त बॉडी क्यूपिड का vitamin C face serum use कर रही हूँ, जिसमें है काकड़ू plum extract and hyaluronic acid. Skin को हाइड्रेट करता है एंड ब्राइटिंग लुक भी देता है स्किन को। ठीक है, आप चाहो तो कोई भी फेस सीरम, फिलहाल मेरे पास सही है, मैं इसको यूज कर रही हूँ। अगर आप फेस सीरम अप्लाई नहीं करना करना चाहते हो, फेस सीरम तो आप यूज कर सकते हो, ठीक है, मतलब आप छोटी मोटी पार्टी में जा रहे हो, तो आप यूज़ कर सकते हो, वेडिंग में भी यूज़ कर सकते हो, अच्छा इफेक्ट देता है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि एकदम से आपके फेस पे बहुत ही अच्छा सा निखार हो तो फेस सीरम को स्किप करके आप यहाँ पर ये फेस सीट मास्क होते हैं ना, वो यूज कर सकते हो। मैं कभी भी कोई वेडिंग पार्टी में जाती हूँ तो मैं सीट मास्क यूज़ करती हूँ। इससे क्या होता है, before makeup से करने से तो अच्छे से ये हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, डीपली हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है और हमारी स्किन बहुत ही प्यारी ग्लो करती है और बिल्कुल खिली खिली सी नज़र आती है। मुझे तो ये सीट मास्क यूज करना बहुत पसंद है। एक्चुअली मैंने गार्नियर का पूरा पैक मंगा लिया था जिसमें दस सीट मास्क थे। अभी मेरे पास केवल पाँच ही बचे हैं, तो अभी बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुए, चार चार महीने शायद शायद हुए हैं इसको मंगाए हुए। तो मैं इसको यूज करती रहती हूँ, मुझे बहुत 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 ज़्यादा अच्छे लगते हैं। जब भी मैं किसी पार्टी में जाती हूँ, मतलब वेडिंग पार्टी में जाती हूँ, तब यूज करती हूँ, ऐसे तो नहीं यूज करती हूँ। और घर में तब यूज करती हूँ जब मेरी स्किन बहुत इरिटेट नज़र आती है, डिहाइड्रेट नज़र आती है, उस टाइम भी मैं सीट मास्क ज़रूर यूज़ करती हूँ। अगर आप चाहो तो वीक में वन टाइम भी इसको यूज कर सकते हो, बट हर कोई नहीं यूज कर पाता, पर्सनली मैं बता दूँ, क्योंकि ये हंड्रेड रुपीज़ का लगभग पड़ता है। ज़रूरी नहीं कि आप गार्नियर का यूज करो, और अदर ब्रांड है आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। हंड्रेड का आता है, वन फिफ्टी का आता है, इस तरह की रेंज में आता है। तो वीकली इतना खर्च करना एक आम इंसान के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो उस टाइम आप फेस सीरम को यूज कर सकते हो, ये भी बहुत अच्छा है। फेस सीरम का यूज़ तो आप डेली कर सकते हो। तो फ़िलहाल मैं घर पे ही हूँ, तो before makeup की मैं वीडियोस बनाती रहती हूँ, तो before makeup मैं इस फेस सीरम को यूज़ करती हूँ, ठीक है। मतलब जो क्वांटिटी आपको इसके अंदर मिल जाती है फेस सीरम की, ठीक है, वो क्वांटिटी आपको एक फेस सीट मास्क में मिल जाती है, उसमें भी फेस सीरम ही होता है, ठीक है। यहाँ पे हम थोड़ी थोड़ी मात्रा में यूज करेंगे और उसको आ, पूरी तरह से हम अपने फेस को सीरम अप्लाई करते हैं और हमारी स्किन बहुत अच्छे से हाइड्रेट हो जाती है। फेस सीरम का काम क्या होता है, स्किन को हाइड्रेट रखना, और बहुत ही अच्छे इंग्रेडिएंट्स हमारी स्किन के अंदर जाते हैं जो स्किन को अंदर से हेल्दी बनाते हैं, ठीक है। तो इस तरह आप फेस पे फेस सीरम को अप्लाई करें। ये मत समझिए कि आपके पास सीट मास्क नहीं है तो ये काम नहीं करेगा, काम तो ये भी करेगा, बट शादी में सिर्फ मेकअप तक ही हमारी स्किन अच्छी नहीं लगनी चाहिए ना, हरदम अच्छी लगनी चाहिए, तो वो सीट मास्क ज़्यादा अच्छा है। उस टाइम जो ऑप्शन है सीट मास्क का वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। तो फेस सीरम अप्लाई करने के बाद इसके बाद हमें अप्लाई करना होता है मॉइस्चराइज़र। जी हाँ, बहुत लोग यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं कि मॉइस्चराइज़र पहले अप्लाई करें, फेस सीरम बाद में। नहीं, फेस सीरम पहले अप्लाई करें ताकि जो पोर्स है वो ओपन रहे और ये फेस सीरम अंदर हमारी स्किन के अंदर चला जाए, डीप में जाए। उसके बाद हमें अप्लाई करना होता है मॉइस्चराइज़र स्किन को हाइड्रेट करने के लिए, स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए। मैं यहाँ पाउंड्स का लाइट मॉइस्चराइज़र यूज करती हूँ क्योंकि ये मॉइस्चराइज़र मुझे बहुत पसंद है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप अदर मॉइस्चराइज़र ले सकते हैं। वैसे ये काफ़ी लाइट है। हम इस समय समर चल रहा है तो बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़र अप्लाई नहीं करेंगे, बहुत ही कम अमाउंट में मॉइस्चराइज़र को अप्लाई करेंगे। ओके, अब देखिए, अगर आपकी स्किन इतनी सॉफ्ट है, इतनी स्मूथ है, इतनी हेल्दी है तो जाहिर सी बात आपका मेकअप भी अच्छा होगा। एंड ये सारी चीज़ें एक लेयर क्रिएट कर देती है हमारी स्किन के ऊपर, जिससे जो मेकअप होता है वो हमारे स्किन के अंदर नहीं जाता, क्योंकि मेकअप में कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो स्किन को नुकसान करती है। ये skin care routine आपके आपकी स्किन को बचाता है उस इन्फेक्शन से जिससे आपकी स्किन को नुकसान हो। अगर आपकी स्किन बहुत ही सेंसिटिव है तो आपको skin care routine आपके लिए करना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। वैसे हर स्किन टाइप के लिए skin care routine ज़रूरी होता है। इसके बाद जब आप पूरा मेकअप कर लें, ठीक है, मेकअप नहीं पूरा स्किन केयर कर लें, तो लिप केयर करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका लिप फटा-फटा रहेगा तो आपके ऊपर जो लिप मेकअप होगा, जो लिपस्टिक होगी, वो इतनी अच्छी नहीं आएगी। तो वैसलीन या फिर आप कोई लिप बाम अपने स्किन पे, अपनी लिप्स पर, अपने लिप्स पर ज़रूर अप्लाई करें। तो ये है skin care routine जो हमें before makeup ज़रूर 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 फॉलो करना चाहिए। आप देख सकते हैं ये स्किन केयर करने के बाद मेरी स्किन कितनी ज़्यादा हेल्दी नज़र आती है और कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है और कितनी ज़्यादा क्लीन कर रही है। एक बात मैं बता दूं, दिमाग में आप ये बात बिल्कुल ही अच्छी तरह से साफ करके रखें कि अगर आपकी स्किन साफ़ नहीं है, आपकी स्किन गंदी है, डेड स्किन आपके स्किन के ऊपर है, आपकी स्किन बहुत ही पैची नज़र आती है, तो आपका मेकअप, आप कितने भी अच्छे ब्रांड का मेकअप करो, आपके ऊपर मेकअप अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। और हाँ, मेकअप करने से पहले एक चीज़ ज़रूर और अप्लाई करिएगा, प्राइमर। प्राइमर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके skin care routine में। मैं इसे शामिल करती हूँ, ना कि मेकअप के रूटीन में। स्किन केयर में अगर आप प्राइमर लगाएंगे तो ये एक लेयर क्रिएट करेगा आपके स्किन के ऊपर, पोर्स के अंदर जो भी प्रोडक्ट होंगे मेकअप के, ये जाने से रोकता है, आपको एक स्मूथ लेयर देता है, जिससे आपका फाउंडेशन है, जो भी बेस आप अप्लाई करने वाले हो वो बहुत ही स्मूथली अप्लाई होता है और आपका मेकअप बिल्कुल भी पैची नहीं पड़ता है और ना ही आपका मेकअप काला पड़ता है।
तो before makeup इस तरह का skin care routine ज़रूर आप फॉलो करें। तो दोस्तों ये था आज का छोटा सा जानकारी भरा वीडियो। आई होप ये वीडियो आप लोग के लिए यूजफुल हो। यूजफुल हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक मिनट, तब तक जय हिंद जय भारत, क्योंकि बिना बिंदी ना मुझे मज़ा नहीं आता है, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।